क्या आप जानते हैं कि इस पैसे यानी करेंसी का चलन शुरू कैसे हुआ करीब 10,000 साल पहले यानी मध्य पाशान काल में इंसान की जरूरतें पेट भरने तक ही सीमित थी शिकार के लिए हतियार देने के बदले में खाना लिया जाता था फिर आया नवपाशान काल और नहीं किसी एक समान के बदले दूसरे समान को खरीदना समय बीता और चलन शुरू हुआ कमोडिटी मनी का शुरुआती तोर पर जो, उन और चान्दी को करेंसी मान लिया गया सही माप हो सके इसके लिए एक इकाई बनाई गई सिला जैसे आज के समय में लीटर और ग्राम होता है जहां ये कमोडिटी मनी उपलब्ध नहीं होती वहां बैल, मानव, खोपड़ी या पत्थर को करेंसी की तरह यूस किया जाता जब कहीं दूर व्यापार करना होता तो कमोडिटी मनी ले जाने में बहुत मुश्किल होती इसका सल्यूशन मिला चीन में 1200 इसापूर्व चीन में कोडी को ओफीशल करेंसी के तौर पर यूस किया जाने लगा ये करेंसी इतनी पॉपलर हुई कि अफरीका और दक्षिन एशिया में करीब 4000 साल तक इसका इस्तमाल होता रहा भारत के ओडिशा में तो 1805 तक कोडी से ही लेंदिन किया जाता था फिरी इस्ट इंडिया कंपनी आई और इसे बंद कर दिया करीब 600 इसा पूर्व तुर्की में दुनिया की पहली ओफिशल करेंसी यानी सिक्कों की करेंसी लॉंच हुई नाम दिया गया लेडियन इस्टेटर ये सोने और चांदी के मिश्रण से बनी थी जिस पर जानवरों के डिजाइन की मोहर लगी होती हर सिक्के की कीमत भी अलग-अलग हुआ करती थी तुर्की और चीन के साथ भारत उन चुनिंदा देशों में हैं जहां सिक्कों की करेंसी सबसे पहले शुरू हुई थी भारत में सिक्के ढालने की शुरूआत हुई 600 इसा पूर्व महा जनपत काल में चांदी के बने इन सिक्कों को पन, पुराण और कर्शापण गहा जाता मुगलों का दौर आते आते पूरी अर्थ व्यवस्था सिक्कों पर चलने लगी 1540 में जब शेर शाह सूरी सत्ता में आया तो नई करेंसी जारी की चांदी के सिक्के को रुपया, सोने के सिक्के को मोहर और तामी के सिक्के को दाम कहा जाता दाम को बाद में पैसा कहा जाने लगा फिर आया प्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी का दौर 1857 में रुपया को भारत की ओफिशियल करेंसी बना दिया गया लंबे सफर पर ज्यादा करेंसी लेकर चलना काफी मुश्किल था जिस वज़ा से 700 इसा पूर्व पेपर करेंसी शुरू हुई भारत में पेपर करेंसी की शुरुआत 1862 में प्रिटिश इस्ट इंडिया कंपनी के प्रेसिडेंसी बैंक ने की क्वीन विक्टोरिया की फोटो वाले नोट जारी हुए इन नोटों का लेखा जोखा और प्रिंटिंग मैनेज करने के लिए 1935 में रिजर्व बैंक की स्थापना हुई 1947 में देश आजाद हुआ और 1979 में पहली बार भारतिय करेंसी पर महत्मा गांधी की फोटो छपी तब से आज तक भारतिय करेंसी का पूरा जिम्मा रिजर्व बैंक के हाथो में ही है ये तो हो गई सिक्कों और पेपर करेंसी की कहानी मौजूदा सरकार ने 2014 में प्लास्टिक करेंसी लॉंच करने की भी बात कही थी इसके पीछे वज़ा थी प्लास्टिक करेंसी का जादा लाइफ स्पैन